नमस्कार दोस्तों मैं श्रीभागवत अने थिंग और कुछ भी से दोस्तों आज बात करेंगे हुआई के ओनर नोट 10 के स्पेसिफिकेशन के बारे में तो सबसे पहले कुछ फीचर के बारे में जानते हैं जैसे कि मोबाइल है इसमें बडी डिस्प्लेय दी गाही है इसका डिस्प्लेय पैनल है वह ऐमलड वाला है और इसमें GPTURB दिया गया है जो मोबाइल को घर्मी से बचाने के लिए और काम्रा है वह आर्टीययश्यल इंटेलिजेंट वाला काम्रा है गया है वह एमे लोड़ेट पैनल वाला डिस्पले है जो इसका स्पैक्ट रिशियो है 18.5 रिशियो 9 का रिशियो है जो स्क्रीन से बॉड़ी का रिशियो है वह 81.6 पसेंट का है इसकी PPR इंसिटी है 355 PPR की अब बात करते हैं ऑपरेटिंग सिस्टम की जो इसमें ऑपरेटिं दिया गया है हाँ सिलिकॉन क्रीन का 970 दिया गया है जीप्यू टर्बो के साथ अब बात करते हैं कैमरा की तो इसमें डूल रियर कैमरा दिया गया है एक कैमरा जो है 24 MP का है और दूसरा कैमरा 14 MP का दोनों का अपाचा सेम है 1.8 का अब इसमें Artificial Image Stabilization भी है LED Flash के साथ अब फ बात करते हैं तो इसमें तीन वेरियंट में आता है जैसे की 4GB RAM 64GB internal storage और 8GB RAM 128GB internal storage और इसे एकस्पांद कर सकते हैं 256GB के मेमरी से अब बैटरी के बात करते हैं तो इसमें बैटरी जो दी गई बड़ी बैटरी दी गई है 5000 mH की बैटरी दी गई है फास्ट चार्जिंग के अब बात करते हैं connection की connection के लिए इसमें 4G VOLT है Dual Band Wi-Fi है Bluetooth है NFC है फिर दोस्तों इसमें जो USB है Type C वाला है इसमें 3.5 mm jack नहीं है इसमें एक adapter है USB Type C वाला 3.12 3.5 mm jack वाला सेंसर के बात करते हैं तो आपको इसमें सेंसर के लिए फिंगपी सेंसर मिल जाएगा फिर बात में आपको कमपास भे मिल जाएगा अब कलर के बारे में बात करते हैं तो इस तीन कलर वेरियंट में जैसे की midnight black phantom blue और lily white में अब बात करते हैं प्राइस की तो जो चार जीवी 64 जीवी वाला है वह 2799 वाला मतलब यह 28,100 का है और जो दूसरा वेरियंट है 6 जीवी और 64 जीवी और 128 जीवी आला वह 3599 वान का है जो 36,100 रुपे तक आता है हां दोस्तों आपको वीडियो कैसा लगा जरू बताएगा अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक शेयर और कमेंट जरू करेगा और सब्सक्राइब भी करिएगा